Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो यहाँ पर जो हम वन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन वाली सीरीज़ स्टार्ट कर चुके थे उसका आज हम नेक्स्ट पार्ट लेकर आए हैं। यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा अभी तक हम 740 क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके थे। आज हम 740 से लेके 800 तक के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि आज आपके 800 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। और उसी के साथ एक गुड न्यूज़ भी आपको देना चाहता हूँ जो आपके लिए बेनिफिशियल हो भी सकती है। अब आप क्या करोगे, जब भी jklatestinfo.com की अगर हम बात करेंगे वहाँ पर आप इस थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज़ वाली इस पे लिंक पे क्लिक करोगे या फिर JK latest info one thousand question series search करते हो गूगल पे, तो आपको जो लिंक मिलेगा वहाँ पे जैसे आप जाते हो जहाँ पर ये सब ओपन होगा, इसके एंड में आपको एक डाउनलोड वाला लिंक मिलेगा। उस डाउनलोड वाले लिंक पे जाओगे तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हो प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो। अपने रिविजन के लिए आप पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो। जितने भी क्वेश्चंस करवाए होंगे उनका पीडीएफ मिल जाएगा, आप कभी भी जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अब हम स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। यहाँ पे 741 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। 740 तक हम डिस्कस कर चुके थे और चलो छोड़ो, आगे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आज के फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया है the national youth day is observed on twelfth January every year. National youth day की बात करें वो हर साल 12 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, ये तो क्लियर है। बट किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, तो स्वामी विवेकानंद जी के बर्थडे में सेलिब्रेट किया जाता है ना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है सेकेंड अक्टूबर की बात करें, second October is celebrated as the birthday of two leaders. Second October जो है वो उस दिन की अगर हम बात करें कौन से दो लीडर्स का बर्थडे होता है, गांधी जी का तो होता ही है, सारे ऑप्शन में है, बट गांधी जी के साथ साथ और किसका बर्थडे होता है उस दिन? Lal Bahadur Shastri. Option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया है teachers day is observed every year on the birthday of. Teachers day की बात करें हर साल सेलिब्रेट किया जाता है, बट किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है? उससे पहले अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि टीचर्स डे होता कब है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि टीचर्स डे की बात करें ये किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है, तो ऑप्शन ऑप्शन पंडित जवाहरलाल नेहरू, राधा कृष्ण, महात्मा गांधी, ए पी जे अब्दुल कलाम। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है, डॉक्टर राधा कृष्ण बात करें, ये ऑप्शन नंबर बी आपको करेक्ट रहने वाला है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। चिल्ड्रंस डे की बात करें, चिल्ड्रंस डे हमेशा हर साल फोर्टीन नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ये किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेशनल साइंस डे की बात करें वो हर साल अट्ठाईस फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किसकी डिस्कवरी के कारण ये नेशनल डे जो है, अगर नेशनल साइंस डे की बात करें अट्ठाईस फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, जब ये सी वी रमन की डिस्कवरी के कारण यहाँ पर करा जाता, करा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया है World non violence day is observed every year on the birthday of. World non violence day की बात करें वो हर साल सेलिब्रेट किया जाता है, बट किसकी बर्थ एनिवर्सरी पे सेलिब्रेट किया जाता है वो आपसे पूछेगा तो महात्मा गांधी यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर रहने वाला है। आगे चलते हैं, what is the name of Doordarshan educational television channel. अगर हम दूरदर्शन का जो एजुकेशनल टेलीविजन चैनल है, दूरदर्शन का जो एजुकेशनल चैनल है उसकी अगर हम बात करें उसका नाम इन चारों में से क्या है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो ज्ञान दर्शन रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, how many times did Vasco da Gama come to India. आप सभी को पता होगा वास्को दा गामा 1498 पे आया था, पोर्चुगीज की तरफ से आया था। बट हाउ मेनी टाइम्स, कितनी बार वो इंडिया पर आया था, यहाँ से यहाँ पे आपसे वो पूछा गया, तो तीन बार आया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट रहने वाला है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है Indian Indian railways are divided into how many zones. Indian railway की बात करें, इंडियन रेलवे को कितने जोन में बांटा हुआ आपसे वो पूछा गया है, सेवनटीन, ट्वेंटी, थर्टीन या फिर ट्वेंटी फोर। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या रहने वाला है, तो सेवनटीन जोन्स में बांटा गया है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which is the state with maximum sex ratio in India. India में कौन सी स्टेट यहाँ पे मैक्सिमम सेक्स रेशो देखने को मिलता है, वो केरला है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which is the state with minimum sex ratio. अगर हाईएस्ट की हमने बात करें केरला है, तो मिनिमम कहाँ पे रहती है यहाँ पे आपसे, अब आपसे ये पूछा गया, तो मिनिमम जो है हरियाणा में है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which is the state with highest number of scheduled caste in India. Scheduled caste जो है वो सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में है इंडिया की, इंडिया की कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा शेड्यूल्ड कास्ट रहते हैं यहाँ पर आपको वो बताना था, तो यूपी यहाँ पे जो रहने वाला उत्तर प्रदेश वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, Harappans used which type of ancient script. Harappans जो हड़प्पन लोगों की लोगों की बात करेंगे वो किस तरह की स्क्रिप्ट इनमें से यूज़ के करते थे वो आपसे यहाँ पे पूछा गया। तो हड़प्पन जो थे वो पिक्टोग्राफिक यूज़ के करते थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। Where did the traveller Ibn Battuta come from. अगर हम ट्रैवलर इब्न बतूता की बात करें वो कहाँ से आया था, इब्न बतूता की बात करें जो ट्रैवलर था ये कहाँ से आया था, मोरक्को, मोरक्को, पर्शिया, टर्की या सेंट्रल एशिया कहाँ से आया था, तो मोरक्को से आया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर थॉमस रो की बात करें was sent by the British to India during the reign of Sir Thomas Roe जो किसके टाइम पीरियड पर इंडिया में आया था, जहांगीर के टाइम पीरियड पे आया था ना, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, इन इंडिया, इंडिया की बात करें, इंडिया में जो ब्रॉडकास्टिंग है वो कौन से ईयर में स्टार्ट करी गई थी, 1926, 1925, 1927 या फिर 1928। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो रहने वाला है वो 1927 रहने वाला है। इंडिया में ब्रॉडकास्टिंग की बात कर रहे हैं वो तो 1927 में स्टार्ट करी गई थी। आगे बढ़ते हैं, Mahatma Gandhi started his first satyagraha on the Indian soil in 1917 at. Mahatma Gandhi की बात करें उन्होंने पहली बार सत्याग्रह जो चलाया था वो 1917 में तो चलाया था, बट कहाँ पर, चंपारण जो कि बिहार में है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटी वगैरह सब कुछ हम डीप में पढ़ चुके हैं, आप जाके वीडियोस को देख सकते हो, प्लेलिस्ट में कई सारी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी।
Who among the following is the founder of Mauryan empire? इनमें से कौन ऐसा है जो कि मौर्यन एम्पायर का फाउंडर जिसे कहा जाता है? इनमें से किसको मौर्यन एम्पायर का फाउंडर कहा जाता है? यहाँ पर आपको वो बता दो, चंद्रगुप्त मौर्य है ना, इनके नाम पे मौर्य डायनेस्टी पड़ा था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। The first month of the Saka calendar is, जो फर्स्ट मंथ होता है, पहला मंथ होता है साका कैलेंडर का, वो कौन सा होता है? वो चैत्र होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट मुगल एम्पायर कौन था इंडिया का? मुगल डायनेस्टी की बात करते हैं तो लास्ट मुगल रूलर इंडिया का कौन हो जाएगा? वो बहादुर शाह जफर था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Which group created the Khalsa Panth? Khalsa Panth की बात करिए, कौन से गुरु ने, कौन से सिख गुरु ने खालसा पंथ की बात करें ये क्रिएट करा था? तो ऑप्शन के हिसाब से सामने आपके सामने तो गुरु गोविंद सिंह यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। Which among the following was the last ruler of Mauryan dynasty? इनमें से ऐसा कौन था जो मौर्यन डायनेस्टी का लास्ट रूलर था? इनमें से कौन ऐसा था जो कि मौर्यन डायनेस्टी का लास्ट रूलर था? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बृहदार्थ यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। Who among the following start the Khilafat movement? इनमें से कौन ऐसा है जिन्होंने खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट करी? तो वो अली ब्रदर्स थे ना। अब वो जो दो अली भाई थे उनका नाम अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। 654 की बात करें, battle field of Plassey, battle of Plassey के बारे में हमने पढ़ा था, 1757 में बैटल ऑफ प्लासी हुई थी। बट वो जो बैटल फील्ड थी प्लासी की वो एक्चुअली में है कहाँ पर, वो आपको बताना था। यानी कि जो जगह है बैटल ऑफ प्लासी की हम बात करते हैं ये है कहाँ पर आपको बताना था। तो option number B West Bengal यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The provision of separate electorate for Hindus and Muslim was made in, अगर हम बात करें सेपरेट इलेक्टोरेट होगा हिंदू मुस्लिम के लिए, ये प्रोविजन कब लाया गया था? तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स में लाया गया था ना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं एक second. Who was the prime minister of UK at the time of India's independence? जब भारत आज़ाद, भारत देश की बात करें आज़ाद हो रहा था तब यूके का प्राइम मिनिस्टर कौन था, यहाँ पे आपसे वो पूछा गया। तो क्लीमेंट एटली आपको याद रखना है, क्लीमेंट एटली उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर था यूके का। आगे चलते हैं। What was the original name of Tantya Tope? Tantya Tope की बात करें, उनका एक ओरिजिनल नेम भी था, सही नाम भी था। तो तांत्या टोपे का ओरिजिनल नेम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग टोपे, इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। Who led the salt satyagraha movement with Gandhi ji? Gandhi ji ने साल्ट स्टार्ट किया था, साल्ट मार्च या डांडी मार्च बोलो तो साथ में गांधी जी के साथ में कौन लीड कर रहा था आपको वो बताना। तो सरोजिनी नायडू थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तुलसीदास ने कंपोज करी थी, कंप्लीट करी थी रामचरितमानस की बात करें, किसके टाइम पीरियड पर तुलसीदास ने रामचरितमानस जो है कंप्लीट की थी, यहाँ पर आपको वो बताना था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर हो जाएगा तुलसीदास कंपोज, एक सेकेंड, तुलसीदास कंपोज इज रामचरितमानस, ठीक है, अकबर के टाइम पे थे ना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है English was made the medium of higher education in India during the time of English जो है उसे हायर एजुकेशन का मीडियम बना दिया गया था कि हायर एजुकेशन करनी तो अब इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी। ये सब किसके टाइम पीरियड पर हुआ था यहाँ पर आपको वो बताना था। ये सब जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पीरियड पर हुआ था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। The English East India Company was popularly nicknamed as, हम इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करते हैं जिसकी फाउंडेशन सिक्सटीन हंड्रेड में हुई थी, उसे और किस नाम से बुलाया जाता था पहले पहले, तो उसे जॉन कंपनी भी कहते थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। रेड लाइट जो है वो ट्रैफिक सिग्नल में यूज़ तो करी जाती है, बट क्यों यूज़ करी जाती है? क्योंकि इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, इसलिए रेड लाइट वहाँ पे यूज़ करी जाती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं। यूनिवर्सल डोनर ब्लड ग्रुप कौन सा है? कौन सा ब्लड ग्रुप ऐसे जो किसी को भी डोनेट कर सकता है? वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि ओ वाला हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं। Which among the following forms the inner core of the earth, इनमें से क्या ऐसा है जिसे कोर, हम बात करें क्रस्ट मेंटल कोर की बात करते हैं, जो कोर की अगर हम बात करें इनर कोर की, उसमें किसका कंटेंट ज़्यादा देखने को मिलता है? तो निकल और आयरन का कंटेंट ज़्यादा देखने को मिलता है ना, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Diabetes is a disease of, diabetes जो है वो किसका डिजीज़ है? मेटाबॉलिज्म का, ब्लड प्रेशर का, डाइजेस्टिव का, इनमें से कोई भी नहीं। तो डायबिटीज़ की बात करें वो मेटाबॉलिज्म का डिजीज़ है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Chemical symbol of sodium, sodium का केमिकल सिंबल क्या रहता है? तो सोडियम की बात करें एन ए रहता है ना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर पोटेशियम का केमिकल सिंबल क्या हो जाएगा? पोटेशियम का तो सिंपली के हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। मरकरी का केमिकल सिंबल क्या हो जाएगा? एच जी हो जाएगा, वो भी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते आयरन का केमिकल सिंबल क्या हो जाएगा? एफ ई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा ह्यूमन बॉडी का? ह्यूमन बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा? तो लीवर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, केमिकल नेम की बात करें एस्पिरिन की, जिसको पेन रिलीवर के तौर पर यूज़ करा जाता है, वो जो उस एस्पिरिन की बात करें उसका केमिकल नेम के यहाँ पर आपको बताना था। केमिकल नेम ऑफ एस्पिरिन आपको यहाँ पर बताना था। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो acetyl salicylic acid, salicylic acid, option number B correct हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। What is the normal range of adult human heart beat per minute? Average अगर हम बात करें ह्यूमन हार्ट बीट की, वो कितनी रहती है पर मिनट? वो सिक्सटी से एटी के बीच में वैरी करती है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। The genetic information, genetic information की बात करें वो कहाँ पे स्टोर रहती है? वो डीएनए में स्टोर रहती है ना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is suitable for growing cotton? इनमें से क्या ऐसा है जो कि कॉटन ग्रो करने के लिए बहुत बेनिफिशियल रहता है या फिर जहाँ पे कॉटन की खेती बाड़ी की जाती है? तो ब्लैक सॉइल है ना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आपने काम करना बताना है ब्लैक सॉइल को और कौन से सॉइल का है कहते हैं।
In which international championship Thomas Cup is given? Thomas Cup जो है वो कौन से गेम से जुड़ा हुआ है? वो बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। गैम्बिट की बात करें, गैम्बिट एक टर्म है बट ये कौन से स्पोर्ट से जुड़ी हुई टर्म है यहाँ पर आपको वो बता। तो जब हम गैम्बिट की बात करते हैं वो चेस से जुड़ी हुई है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। डर्बी की बात करें, डर्बी जो है वो कौन से गेम से जुड़ी हुई है? डर्बी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या होता है, एक, एक जो टर्म है ना वो एक से ज़्यादा गेम पे भी यूज़ हो सकती है। बट जैसे डर्बी की बात करें, इन चारों में से एक वो कौन सी जगह पर यूज़ होती है वो आपको यहाँ पर बताना था, option number D horse racing यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, when was the Indian Railways get started? Indian Railways जो है वो कब स्टार्ट हुई थी, यहाँ पर आपसे सिंपली ये पूछा गया, तो 16 अप्रैल 1853 को स्टार्ट हुई थी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Saturn rings were discovered by, Saturn rings की बात करें वो किसने डिस्कवर करी थी, यहाँ पर आपको ये बता तो सैटर्न रिंग्स जो गैलीलियो ने डिस्कवर करी थी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Which of the following countries is the biggest producer of mango? इनमें से कौन सी कंट्री ऐसी है जो कि बिगेस्ट प्रोड्यूसर मैंगो की, जहाँ पे मैंगो की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होती है, वो इंडिया रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, which foreign country is closest to Andaman island? इनमें से कौन सी फॉरेन कंट्री है जो कि अंडमान आइलैंड के पास में आपको देखने को मिलती है, तो वो म्यांमार है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लक्षद्वीप जो है वो कितने आइलैंड्स का ग्रुप है, तो लक्षद्वीप की बात करें वो 36 आइलैंड्स का ग्रुप है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which body part gets affected due to tuberculosis? TB की बात करें उसके कारण कौन सा बॉडी पार्ट में इफेक्ट पड़ता है, यहाँ पर आपको वो बताना, तो लंग्स में इफेक्ट पड़ता है ना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Which body part gets affected to cholera? Cholera के कारण किस पे इफेक्ट पड़ता है बॉडी में, आपको बताना तो इंटेस्टाइन पे असर पड़ता है। आगे चलते हैं, which body part gets affected to pneumonia? Pneumonia होगा तो किस पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, निमोनिया होने पे जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है वो लंग्स पे पड़ता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। Which body part gets affected to rabies? Rabies के कारण क्या पंगा बढ़ जाता है, रैबीज़ के बारे में आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पर नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट डालता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कार्बन की बात कर लो, डायमंड की बात करो, ग्रेफाइट की बात करो, इन सभी को मिला दीजिए तो इससे क्या हम क्या कहते हैं, इन्हें एलोट्रॉप्स कहते हैं ना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। गैल्वेनाइज्ड आयरन शीट्स की बात करें, उसमें किसकी कोटिंग होती है, जो गैल्वेनाइज्ड आयरन शीट्स होती है उसमें कोटिंग किसकी होती है, जिंक की होती है ना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते आगे बढ़ने से आपको बताना चाहूँगा हमारे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं सभी के सभी Jklatestinfo के नाम से हैं, आप ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। बढ़ते हैं आजकल सेकंड लास्ट क्वेश्चन की तरफ। An element that does not occur in nature but can be produced artificially. इनमें से कौन सा एलिमेंट ऐसा है जिसको आप, जो नेचर में देखने को नहीं मिलता बट उसको आप आर्टिफिशियली उसको बना सकते हो, वो कौन सा है, वो प्लूटोनियम है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आज के लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, विच ओल्ड रिटर्न मटेरियल, जो पुराना रिटर्न मटेरियल होता है जिसको आप इजीली रीड नहीं कर सकते, उसको किसकी हेल्प से रीड कर सकते हो, इंफ्रारेड रेड की रेज की हेल्प से उनको रीड कर सकते हो। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये link 1000 plus question jklatestinfo download, आप इस पर क्लिक करोगे, आप जाके पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हो, कभी भी रिवीजन करना चाहते हो कर सकते हो। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा होगा ना तो शेयर ज़रूर करना। थैंक यू, जय हिंद।